बच्चों, अगर आपको एक अच्छी english speaking सीखनी है या फिर आप चाहते हो कि मैं किसी से बात करूं तो हेजिटेशन फील ना आए, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लाया हूं एक कॉन्सेप्ट जो टू से रिलेटेड फ्रेजल वर्ब है। आप लोगों के मन में बहुत बार ऐसे डाउट्स रहते होंगे कि टू से रिलेटेड फ्रेजेस कैसे होते होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं टू से रिलेटेड फ्रेजल वर्ब्स जो आपके माइंड में बहुत जल्दी से क्लिक हो जाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और सीखते हैं टू से रिलेटेड फ्रेजल वर्ब्स। तो सबसे पहला हमारा फ्रेजल वर्ब है टू बी और नॉट टू बी। इसका मतलब होता है होना या ना होना। जैसे होना या ना होना यही सवाल है। टू बी और not to be, that is the question. To be और not to be, that is the question. To each his own, इसका मतलब होता है अपनी अपनी पसंद। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं, अगर आपसे कोई बात कर रहा है कि आपको डरावनी फिल्म, हॉरर फिल्म पसंद है, तो आप बोलते हो नहीं मुझे डरावनी फिल्में नहीं पसंद। तो आप बोलते हो मुझे डरावनी फिल्में पसंद नहीं है, लेकिन अपनी अपनी पसंद है। इसका मतलब होता है I don't like horror movies but to each his own. I don't like horror movies but to each his own. इसका मतलब होता है अपनी अपनी पसंद है, आप हॉरर नहीं देखते बल्कि कोई कॉमेडी देखते होगे। टू एयर हिज ह्यूमन, इसका मतलब होता है भूलना मानवीय है। देखो ई डबल आर एक नया वर्ड है आप लोगों के लिए, इसको प्रोनाउंस करते हैं एयर करके। जैसे हमारे पास एक सेंटेंस है, भूलना मानवीय है, क्षमा करना ईश्वरीय। मतलब कोई भी इंसान से गलती होती है तो इससे हम बोलेंगे to err is human, to forgive divine. मतलब किसी से अगर भूल हो जाती है तो वो मानव से भूल होती है, लेकिन क्षमा करना वो ईश्वरीय होता है। टू ब्रेकअप, इसका मतलब होता है ब्रेकअप करना, रिश्ता तोड़ना। जैसे वह मुझसे ब्रेकअप करना चाहता है, he wants to breakup with me, he wants to breakup with me. To speak up, इसका मतलब होता है बोलना। जैसे मुझे लगता है कि हमें इस मुद्दे पर बोलना चाहिए। I think we should speak up on this issue. I think we should speak up on this issue. To get off, इसका मतलब होता है उतरना। जैसे मैं बस से उतर गया, I got off the bus, I got off the bus. देखो गेट ऑफ का मतलब होता है उतरना, लेकिन लास्ट के वीडियो में मैंने आपको, टेक के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि उतारने को english में क्या कहते हैं, ये मुझे आप मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बता देना।
टू होल्ड ऑन, इसका मतलब होता है रुकना। जैसे मुझे लगता है कि हमें बस थोड़ा और रुकना होगा। मुझे लगता है कि हमें बस थोड़ा और रुकना होगा। I think we just have to hold on a little longer. I think we just have to hold on a little longer. To cut off, इसका मतलब होता है काटना। जैसे उसने अपने बाल काटने का फैसला किया। He decided to cut off his hair. He decided to cut off his hair. To call up, इसका मतलब होता है कॉल करना। जैसे मुझे उसका नंबर देना, मैं उसे कॉल करूंगा। Give me his number, I will call him up. Give me his number, I will call him up. देखो कॉल अप के बीच में आपको ये बताना है कि आप किसे कॉल करोगे। टू कॉल बैक, इसका मतलब होता है वापस फोन करना। जैसे मैं आपको वापस फोन करूंगा। I will call you back later. I will call you back later. यहां भी सेम सिचुएशन है, कॉल बैक के बीच में आपको ये बताना है कि आप किसको कॉल करोगे। तो ये थे हमारे आज के टू से रिलेटेड कुछ ऐसे फ्रेजेस जो आपके english speaking में बहुत ज़्यादा काम के आएंगे। सो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अगर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए उन लोगों तक जिनको इनकी ज़रूरत है।